सीरियल मन अति सुंदर में सुजाता सारे कांच फोड़ देती है और तभी बाहर सोचती है तेल की कटोरी लेकर कि गिरा दूँ यहाँ से तो गिर जाएगी राधिका, फिर टूटी टांग से कैसे जाएगी और छुप जाती है पर्दे के पीछे। लेकिन जब वह पर्दे से बाहर निकलती है तो नीचे कविता गिर जाती है और कहती है, मैं सबको बता दूँ कि तुमने यह सब किया है। इधर राधिका जाने लगती है, सारे लोगों से बाय करती है और सारे लोग उससे कहते हैं कि अच्छे से जाना और कविता सुजाता को फिर से टाइट कसती है। यहाँ पर दिव्यम और राधिका आ जाते हैं। रिजॉर्ट में उनका स्वागत होता है। रिजॉर्ट बहुत बड़ा होता है। राधिका देखकर खुश हो जाती है और दिव्यम कहता है, मैं काम से जा रहा हूँ, तुम यहाँ पर घूमकर फ़ोटोज़ क्लिक कर लो। वह फ़ोटो क्लिक करती है तो एक लड़की दौड़ती हुई आती है, घबराई सी और उसके पूरे शरीर में चोट लगी होती है। वह राधिका से टकरा जाती है, उससे पूछती है, क्या हो गया? तो वह उसे धक्का मारकर वहाँ से भाग जाती है। राधिका सोचती है, कोई मुसीबत में तो नहीं है। फिर दिव्यम कहता है, क्या हो गया? रहने दो, चलो। पीछे खाने का इंतज़ाम है। वह गोलू को फ़ोन करके सारे रिजॉर्ट की वीडियो कॉलिंग करके दिखाती है और माँ कहती हैं कि तुम हमें जलाने के लिए ऐसा कर रही हो, वहाँ एंजॉय करना, सारे लोग बहुत अच्छे से हैं, मेरे बेटे की बेइज्जती मत कराना। फिर राधिका खाने के लिए आ जाती है, वह लड़की उसे दिखती है लॉक खोलते हुए। राधिका फिर उसका पीछा करती है, लेकिन वह अंदर चली जाती है। यहाँ कली कपड़े धो रही होती है और कहती है, हम तो नौकरानी बन गए। सुजाता आकर उसे और कपड़े दे देती है। वह कहती है कि हम आपकी नौकरानी हैं और हमारे पति आपके बेटे के। यह कविता सुन लेती है और चिल्लाने लगती है और फिर से भड़काने लगती है। इधर पर खाना खाने आती है जब राधिका तो यहाँ पर सारे लोग अलग ड्रेसअप में होते हैं और उसे बात नहीं करते। सारे लोग उस पर हँसते हैं, उसका मज़ाक उड़ाते हैं, उसे कोई भी खाना खाने लायक नहीं दिखता। चाय मांगती है तो वह नहीं मिलती। सारे लोग कहते हैं कि यह बड़ी पार्टी है, यहाँ चाय और खाने जैसी कोई चीज़ नहीं है, हेल्दी फूड्स हैं, तुम क्या जानो कैसे कपड़े पहने हैं। फिर वह कमरे में आ जाती है। दिव्यम आकर पूछता है, वह कहती है भूख लगी है। फिर नीचे जाती है राधिका खाना खाने तो उसे एक परछाई दिखती है।